भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। स्मरणीय तथ्य। नंबर एक, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक एलन ऑक्टेवियन ह्यूम स्कॉटलैंड के निवासी थे। नंबर दो, प्रारंभ में कांग्रेस का नाम भारतीय राष्ट्रीय संघ था। दादा भाई नौरोजी के सुझाव पर इसका नाम भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस कर दिया गया। नंबर तीन, मद्रास अधिवेशन में कांग्रेस को जन कांग्रेस बनाया गया। इसमें पहली बार मद्रास के किसान शामिल हुए और स्थानीय भाषा को महत्व दिया गया। इसमें कांग्रेस का कलेवर बढ़ा। नंबर चार, इलाहाबाद अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में कांग्रेस के अध्यक्ष जॉर्ज यूले बने, जो प्रथम यूरोपीय अध्यक्ष थे। पहली बार हिंदी को स्थान दिया गया। लाला लाजपत राय ने हिंदी में भाषण दिया। नंबर पाँच, कांग्रेस के छठे अधिवेशन कलकत्ता 1890 ईस्वी में पहली बार महिलाओं को स्थान दिया गया। कलकत्ता विश्वविद्यालय की पहली महिला स्नातक कादम्बिनी गांगुली ने अधिवेशन को संबोधित किया था। नंबर छह, स्वदेशी आंदोलन का सर्वाधिक प्रभाव भारत के सांस्कृतिक क्षेत्र पर पड़ा था। शिक्षा, साहित्य, कला तथा विज्ञान की अभूतपूर्व उन्नति हुई। नंबर सात 1906 ईस्वी के कलकत्ता कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने किया था। दादा भाई नौरोजी ने पहली बार स्वराज का उल्लेख किया। नंबर आठ 1907 में कांग्रेस के सूरत अधिवेशन में गरम दल और नरम दल के आपसी मतभेद के कारण कांग्रेस का विभाजन हो गया। इस अधिवेशन के अध्यक्ष रास बिहारी घोष बनाए गए थे। नंबर नौ, कांग्रेस के लखनऊ अधिवेशन 1916 ईस्वी में गरम दल और नरम दल पुनः एक हुए। अंबिका चरण मजूमदार इस अधिवेशन में अध्यक्ष थे। नंबर दस 1917 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पहली बार एक महिला श्रीमती एनी बेसेंट को अध्यक्षा बनाया गया था। नंबर ग्यारह, बाल गंगाधर तिलक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्षता कभी नहीं की। नंबर बारह 1924 के बेलगांव अधिवेशन में महात्मा गांधी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अध्यक्ष थे। नंबर तेरह, त्रिपुरी अधिवेशन उन्नीस सौ उनतालीस में गांधी जी के विरोध के बावजूद सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष के पद पर विजयी हुए। नंबर चौदह, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में नेहरू ने उन्नीस सौ उनतीस में पूर्ण स्वराज की मांग की थी। नंबर पंद्रह, कांग्रेस के दिसंबर 1920 में नागपुर अधिवेशन में गांधी को असहयोग आंदोलन चलाने की अनुमति कांग्रेस ने दी थी। नंबर सोलह, आठ अगस्त 1942 को बंबई के ग्वालिया टैंक मैदान में कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया था।